Hey guys, welcome back to zerosix studypoint। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके DRDO की एग्जाम डेट के बारे में। बट उससे पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे दूं कि इस वीडियो में हम गिव अवे कर रहे हैं आपकी 5 आर एस अग्रवाल बुक्स का और 5 Lucent General awareness की बुक्स का। आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे और उन स्टेप्स को फॉलो करके आप उन बुक्स को जीत सकते हो, ठीक है। जिसको भी मिलेगी एक एक बुक मिलेगी और बुक जो होगी वो आपकी चॉइस की होगी, चाहे तो आप ल्यूसेंट की जनरल अवेयरनेस ले सकते हो या जनरल साइंस ले सकते हो, जो भी आपके पास नहीं होगी, जो बंदे जीतेंगे, ठीक है। और या फिर आप R S Agarwal quantitative aptitude जिसके पास नहीं होगी वो उसको ले सकता है। आपकी अपनी पर्सनल चॉइस की होगी। 5 आर एस अग्रवाल का गिव अवे होगा, 5 ल्यूसेंट का गिव अवे होगा। तो रूल्स क्या होंगे उसके वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा। अभी हम बात करते हैं आपके मेन टॉपिक के बारे में, DRDO MTS expected exam date. आप सभी को पता है कि सितंबर में आपके, अ, नीट और जेई के एग्जाम्स कंडक्ट कराए जा रहे हैं और फिर अक्टूबर और नवंबर में आपके एसएससी के 8 एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है, जिसमें आपका एसएससी सीएचएसएल है, एसएससी सीजीएल है, एसएससी सीएचएसएल है, अ, एसएससी का एमटीएस एमटीएस के जो एग्जाम्स होते हैं, स्टेनोग्राफर के काफ़ी एग्जाम्स हैं। तो एसएससी के टोटल नंबर ऑफ जो एग्जाम्स हैं वो आपके 8 एग्जाम्स हैं जो 2 महीने के अंदर कंड-, अंदर कंडक्ट कराए जाएंगे। और अब बात आती है आपकी DRDO की। क्या DRDO भी आपका इसी टाइम में कंडक्ट कराया जाएगा? तो पॉसिबिलिटी इसकी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि नहीं, पैंडेमिक चल रहा है कि गवर्नमेंट एग्जाम नहीं कराएगी। भाई गवर्नमेंट एग्जाम्स हो रहे हैं और सबसे प्रॉब्लम वाली बात यह है ये बच्चों के साथ हो रहा है। जो भी जिन्होंने 12th पास करी है, नीट और जेई के जो एग्जाम्स देने जा रहे हैं वो बच्चे हैं, वो मना कर रहे हैं कि हम एग्जाम नहीं देना चाहते इस पैंडेमिक की सिचुएशन में, बट गवर्नमेंट ने उनकी बात नहीं सुन रही है। इवन ट्विटर पे कुछ 60,000 ट्वीट्स हुए थे इस बारे में, ट्रेंडिंग पर था, टॉप 1 ट्रेंडिंग पर था, बट उनकी बात कोई भी नहीं सुन रहा है। सीधी सी बात है, उनकी जान के साथ खिलवाड़ करा जा रहा है। अब बात आती है यहाँ पर आपके एग्ज़ाम के बारे में, ठीक है, कि आपका एग्ज़ाम सितंबर में होगा, अक्टूबर में होगा, नवंबर में होगा या दिसंबर में होगा। सितंबर में आपके नीट और जेई के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं। पूरा सितंबर खाली है। एसएससी के जो आपके एग्ज़ाम्स हैं वो आपके मिड में शुरू होंगे। अक्टूबर में जो आपके एग्ज़ाम्स हैं एसएससी वाले, ठीक है, अक्टूबर में आपके मिड में एसएससी के एग्ज़ाम्स कंडक्ट होंगे। तो पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि आपका DRDO का एग्ज़ाम सितंबर में करा दिया जाए। पॉसिबिलिटी है, क्योंकि एग्ज़ाम्स को रोका नहीं जा रहा, कंडक्ट कराया जा रहा है, ठीक है। और किसी भी डिपार्टमेंट को बस एक चांस चाहिए अपना काम निकालने का और उसको ख़त्म करने का। उनको फ़र्क नहीं पड़ता कौन जिंदा रह रहा है या कौन मर रहा है। और अगर आपने अभी तक अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है तो प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। पॉसिबिलिटी है कि सितंबर में भी एग्ज़ाम हो जाए, अक्टूबर और नवंबर में भी एग्ज़ाम हो जाए। और अक्टूबर और नवंबर में जो आपके, वैसे तो आपके जो कॉलेजेस होंगे वो खाली नहीं होंगे, क्योंकि एसएससी के जो जितने भी 8 एग्ज़ाम्स हैं वो 8 एग्ज़ाम कंटिन्यूसली कंडक्ट कराए जाएंगे। पहले सीएचएसएल, फिर एसएससी जेई, फिर सीजीएल, फिर स्टेनो और बाकी जितने भी हैं फेज़ 8, फेज़ 9 जो भी एग्ज़ाम्स हैं उसके।
क्या दिसंबर में होगा? पूरा दिसंबर आपका खाली है, एग्जाम्स की कोई डेट्स नहीं है इतने बड़े एग्जाम्स को लेकर, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी है कि आपका सितंबर में भी हो सकता है और आपका दिसंबर में भी हो सकता है। और अगर अभी तक आपने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है तो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। जिसको लग रहा है कि 2021 में एग्जाम होगा तो भाई भूल जाओ। अगर नीट और जेई पोस्टपोन करा जाता तो पॉसिबिलिटी थी कि एग्जाम नहीं होते, बट एसएससी ने अपनी डेट्स जून जुलाई में निकाल दी थी, जब भी एक दो महीने पहले निकाली हैं, ठीक है। और उन्होंने अपनी फाइनल डेट्स दे दी थी कि तब आपके एग्जाम्स होंगे। अभी तक उसके बाद तक उन्होंने कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाली है जिसमें बताया गया हो कि एग्ज़ाम कैंसिल हुए हैं या पोस्टपोन हुए हैं या बाद में होंगे या पहले होंगे। वो अपने एग्ज़ाम कराने पर तुले हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर्स भी आ चुका है कि N E T, J E, NEET और जेई होंगे, और वो एग्ज़ाम्स हुए तो 100% एसएससी के एग्ज़ाम्स भी कंडक्ट कराए जाएंगे, उनको फिर कोई भी नहीं रोक सकता। अगर नीट और जेई नहीं रुके तो ये एग्ज़ाम्स 100% कंडक्ट कराए जाएंगे, और जब आपके एसएससी के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे तो 110% चांसेस हैं कि आपका एग्ज़ाम दिसंबर में कंडक्ट कराया जा सकता है, और पॉसिबिलिटी है कि सितंबर में भी कंडक्ट कराया जा सकता है। जैसे ही सितंबर स्टार्ट हो, अगर नीट और जी, जे, जेई स्टार्ट हो गया तो चांसेस हैं कि सितंबर के लास्ट की आपको डेट दे दी जाए, ठीक है। तो अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखो, और प्रिपरेशन के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ प्लेलिस्ट मिलेंगी। एक तो आपके, आपको प्लेलिस्ट मिलेगी प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस की। आप में से बहुत सारे बोलोगे कि प्रीवियस ईयर पेपर्स नहीं है DRDO MTS के, मुझे पता है DRDO MTS के नहीं है, बट DRDO के डिफरेंट एग्जाम्स के पेपर्स हैं जिनके बेसिस पर आपके क्वेश्चंस आएंगे। उन प्लेलिस्ट को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद आपको रीजनिंग की प्लेलिस्ट मिलेगी, उसके बाद आपको जनरल अवेयरनेस की प्लेलिस्ट मिलेगी, ठीक है। और मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ कोलैबोरेट करके एक आपकी मैथमेटिक्स भी स्टार्ट करी है, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। अब बात आती है आपकी ये GIVEAWAY की, ठीक है, कि आप इन GIVEAWAY को किस तरीके से जीत सकते हो। जैसे ही हमारे इस वाले चैनल पर 100 के के Subscribers होंगे, ठीक है, जो हमारा ये वाला चैनल है, अगर अभी तो अगर आपने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप ऑलरेडी पार्टिसिपेटेड इसमें हो, ओके। आपको पूरी बात सुन लो, ध्यान से सुन लो। अगर आपको ये बुक्स जीतनी है तो पार्टिसिपेट के रूल्स, पहली चीज़ आपको zerosix studypoint को सब्सक्राइब ऑलरेडी होना चाहिए। अगर आप हो तो दैट इज़ गुड, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो अभी के अभी सब्सक्राइब करो। फिर zerosix studypoint, zerosix studypoint का ही एक अनदर चैनल स्टार्ट किया गया जिसका नाम है zerosix motivation, ठीक है। सेकंड लिंक आपको, जो फर्स्ट लिंक आपको मिलेगा वो zerosix motivation का मिलेगा। जैसे ही zerosix studypoint पर 100 के Subscribers होंगे और zerosix motivation पर 10 के Subscribers कंप्लीट होंगे, मैं इन बुक्स का GIVEAWAY कर दूंगा। तो जित अगर आप इनको 2 दिन में करा देते हो तो 2 दिन में आपको बुक्स मिल जाएंगी। आप चाहे तो अपने घर के सभी फ़ोन से कर सकते हो, जिससे भी आपको फ्रेंड से करा सकते हो, शेयर कर सकते हो वीडियो को। जैसे भी इसके 100 के हमारे चैनल पर Subscribers होंगे वैसे ही उन बुक्स का GIVEAWAY कर दिया जाएगा, ठीक है। zerosix motivation पर 10 के और zerosix studypoint पर 100k, बस इतना सा चाहिए। और Instagram का लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, Instagram पर भी फॉलो कर लेना। और जैसे Instagram पर 5K फॉलोवर्स होंगे और जो इसका रिजल्ट आएगा एक्चुअल में वो zerosix motivation वाले चैनल पर आएगा, ठीक है। तो मेक श्योर आप zerosix motivation को अभी कभी जाकर Subscribe कर लो। zerosix studypoint पर वीडियो को इसको पहली बार देख रहे हो तो अभी के अभी Subscribe कर लो। और मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो कि आप ये बुक क्यों डिजर्व करते हो। और इस वीडियो के नीचे एक कमेंट भी ज़रूर लिखना कि why you deserve this book. और ये भी कमेंट ज़रूर करके बताना कि आपका एग्ज़ाम कराना, आ, कराने के लेकर क्या व्यूज़ हैं। क्या आप चाहते हो कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो, क्या आप चाहते हो कि एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएँ? क्योंकि जिसकी एज ज़्यादा हो रही है वो तो चाहेगा कि उसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए किसी भी हालत में, बट जिसकी, जिसको प्रॉब्लम है, काफ़ी सारे जितने ज़्यादा माइंड्स होते हैं उतने ज़्यादा थॉट्स होते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। और जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो कोई ना कोई डिस्टर्ब ज़रूर करता है। डेली बुलेट वाला आता है और आज ये कबाड़ी वाला आ गया है। So don't worry about that, ठीक है। सिंपल से फिर से रूल्स बता देता हूँ। सबसे पहले zerosix studypoint को अगर Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना है, बेल आइकन दबानी है। सेकंड zerosix motivation को Subscribe करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। थर्ड, आपको कमेंट भी करना है, ठीक है, इस पर भी और इसकी वीडियो के नीचे भी। और थर्ड, Instagram पे फॉलो करके मुझे मैसेज भी ज़रूर करना है कि why you deserve this book. 5 मिनट लगेंगी, मेरे को पता है कि बुक ज़्यादा महंगी नहीं है। आर एस अग्रवाल जो आपकी Quantitative Aptitude की है वो 500-600 रुपये के आसपास की आती है, और जो Lucent वाली है वो 200 रुपये के आसपास की आती है। तो इट डज नॉट मैटर, ठीक है। मेरे को पता है कि आप सभी अफोर्ड कर सकते हो, बाय कर सकते हो, बट खुशी तब होती है जब वो चीज़ें गिफ्ट में मिले, और आप वो आप पे डिपेंड करता है, व्हाट एवर, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लेना। एग्जाम डेट आपकी सितंबर भी हो सकती है और दिसंबर भी हो सकती है। तो मेरे भाई अगर आपने तैयारी करनी शुरू नहीं करी है तो तैयारी करना शुरू करो, और आपकी प्रिपरेशन कहाँ तक पहुँची है ये भी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और जो भी आप मुझसे कहना चाहते हो आप कह सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So with that said, bye bye, take care and all the best.